हेलो बच्चों, welcome back to ED Academy. तो कैसा लग रहा है आप लोगों को कंपैरिजन करने के बाद कि कंट्रीज, अब आप लोगों को भी पता चल गया कि कैसे कंट्रीज को कंपेयर किया जाता है, कैसे स्टेट को कंपेयर किया जाता है, ठीक है, कौन सी कंट्री कि, किस पोजीशन पे थी, ठीक है, और इंडिया की रैंक क्या थी। खैर हमको इंडिया से ही मतलब होना चाहिए क्योंकि हम लोग इंडिया में रहते हैं, तो किस पोजीशन पे हम लोग काम कर रहे हैं, ये सारी चीजें हैं, ठीक है। तो आज इस चैप्टर का ह्यूमन DEVELOPMENT इंडेक्स के बारे में भी पढ़ा था, लेकिन आज हम लोग पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक sustainable development. SDI भी बहुत इंपॉर्टेंट है और sustainable development भी। रिसोर्सेज एंड development वाले चैप्टर में भी हमने पढ़ा है कि, अ, sustainable development क्या होता है। तो जल्दी से इसको देख लेते हैं। Since the second half of the twenty century a number of scientist have been warning that the present, present time and level of development are not sustainable. Scientist ने बताया है कि हम लोग development तो कर रहे हैं, लेकिन ये development कैसा है, सस्टेनेबल नहीं है। सस्टेनेबल का मतलब अभी हम लोग समझेंगे। Renewable resources like ground water are replenished by nature, ठीक है, जो रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं लाइक जैसे ग्राउंड वाटर है, ये क्या होते जा रहे हैं, रिप्लेनिश्ड होते जा रहे हैं नेचर। मतलब sustainable development, देखो development तो सब करना चाहते हैं, लेकिन वो development किसी काम का नहीं है जिस development की वजह से हम बहुत सारी चीजों को नुकसान पहुंचाए। जैसे कि हम लोग आज डेवलप्ड हो गए, टेक्नोलॉजी लेके आ गए हैं, लेकिन एनवायरमेंट में हम लोग क्या हो गए, एनवायरमेंट को हम क्लीन नहीं रख पाए, ठीक। जितनी भी चीजें पहले और मतलब ऐसी होती थी, क-, बिल्कुल देसी होती थी, शुद्ध मिलती थी, प्योर मिलती थी, वैसी चीजें अब हमको नहीं मिल, मिलती है। हर चीज में मिलावट होने लग गई है क्योंकि हम लोग development करना चाहते हैं। डेवलप्ड तो कर रहे हैं लेकिन बहुत सारी चीजों में हम लोग पीछे भी जाते जा रहे हैं। sustainable development का मैं, अ, आपको ईजी मतलब बताती हूँ कि sustainable development का मतलब होता है कि development तो करना है, लेकिन ऐसे करना है कि भाई आगे की जो जनरेशन है वो भी क्या कर पाए, सस्टेन कर पाए। जैसे हम लोगों ने डायनासोरस नहीं देखे, तो कहीं ऐसा ना हो कि इतने सारे जो जानवर है वो क्या हो जाए, पूरी तरीके से खत्म हो जाए, कि आने वाली जनरेशन ये पूछे कि हाथी कैसा दिखता था, शेर कैसा दिखता था। दूसरा, वाटर इतना ज्यादा हम लोग यूज कर चुके हैं, ओवर एक्सप्लॉइट कर चुके हैं कि आने वाले अब पानी हमको खरीदना पड़ता है। देखो बॉटल्स 15 से 20 रुपए में हमको पानी ऐसी जो चीज है जो फ्री ऑफ कॉस्ट नेचर ने हमको दी है, अब ऐसा टाइम आ चुका है कि हमको उसको खरीदना पड़ रहा है। आज से 20-25 साल पहले ये कंडीशन नहीं थी। तो देखो धीरे धीरे पानी भी महँगा होता, होता जाएगा। आपका पेट्रोल देखोगे तो पेट्रोल क्या है, आपका नेचुरल रिसोर्सेस है, और ये कौन सा नेचुरल रिसोर्सेस है, ये एग्जॉस्टिबल रिसोर्स है जो एक बार खत्म हो गया तो दोबारा इसको बनने में बहुत टाइम, करोड़ों लाखों साल, बिलियंस ऑफ मिलियंस ईयर्स लग जाएँगे ड्यू टू जियोलॉजिकल प्रोसेस, ठीक है। फिर क्या सब लोग बैलगाड़ी पे चलेंगे, आने वाली जनरेशन, जैसे हम तो स्कूटी से बढ़िया कोचिंग चले जाते हैं, ऑफिस आ जाते हैं, तो क्या आने वाली जनरेशन साइकिल या बैलगाड़ी से चलेगी, ठीक है। तो sustainable development की भी development करो, लेकिन इतना करो, इस तरीके से करो कि आने वाली जो जनरेशन है उनके लिए भी भैया जो रिसोर्सेज और मिनरल्स है उनको क्या करके चलना है, हमको सेव करके चलना है, ठीक है, ताकि वो भी शांति से जी पाए, नहीं तो वो बेचारे इतनी मेहनत कर रहे हैं। However even these resources may be over use, क्योंकि रिसोर्सेज अब क्या हो चुके हैं, बहुत ज्यादा ओवर रीयूज्ड हो चुके हैं। Non renewable resources can not be replenished as they have fixed stock on earth, ठीक है। Non renewable resources can not be replenish, ये रिप्लेनिश, रिप्लेनिश का मतलब है कि कुछ ऐसे रिसोर्सेज जिनको तो आप रिन्यू कर सकते हो, ठीक है। जैसे आपकी जो आयरन वगैरह, जो स्टील, स्टील या मेटल्स की जो केन्स वगैरह आती है, आप उसको वापस से क्या कर सकते हो, रीयूज कर सकते हो। बहुत सारे रिसोर्सेज होते हैं जिनको रीयूज कर सकते हो, पर कुछ ऐसे रिसोर्सेज होते हैं जिनको आप रीयूज नहीं कर सकते, वही इनएग्जॉस्टिबल जो एक बार खत्म होगा। और ये फिक्स स्टॉक है, मतलब कुछ फिक्स अमाउंट पे ही अर्थ ने हमको दिए हैं। We do discover new resources but over time even they will get exhausted. हम लोग नए रिसोर्सेज भी क्या कर रहे हैं, डिस्कवर कर रहे हैं, पर क्या होते जा रहे हैं, रिसोर्सेज बहुत ज्यादा एग्जॉस्ट हो गए। क्यों एग्जॉस्ट हो गए? क्योंकि हमने इनका बहुत ज्यादा ओवर एक्सप्लॉइटेशन कर दिया, ठीक है। तो sustainable development बहुत छोटा सा यही टॉपिक है कि आपको कैसे development करना है। development तो करना है, पर इस तरीके से कि आने वाली जनरेशन के लिए भी हम इसको सेव करके रहे। यानी कि आपने तीन आर सुना होगा, रीयूज, रिसाइकल और रिड्यूस करना। तो अगर कोई चीज आप रिड्यूस कर सकते हो, जैसे कि सपोज कि आपके घर में दो ट्विन्स बच्चे हैं जो दोनों ही CLASS-10TH में पढ़ते हैं, अब दोनों एक ही कोचिंग में जाते हैं, तो दोनों अलग-अलग गाड़ी से अगर जाते हैं तो वो एक ही गाड़ी से एक ही अगर जगह उनको जाना है तो वो एक ही व्हीकल का यूज करें। इसको कहते हैं हम लोग कि रिड्यूस करना, ठीक है। रीयूज करना, कोई चीज आप बार-बार अगर यूज कर सकते हो जब तक कि वो पूरी तरीके से खत्म नहीं हो जाती तब तक उसको रीयूज करें। ऐसा नहीं कि थोड़ा सा यूज करके आप उसको क्या कर रहे हैं, डंप कर रहे हैं। ये होता है रीयूज। और एक और हमारा बच्चा है रिसाइकल, जो रिसोर्सेज जिनको हम क्या कर सकते हैं रिसाइकल, मतलब वापस से यूज में ले सकते हैं, थोड़ा सा नया करके उनको क्या करें हम रिसाइकल करें। वैसे तो हमको सारी चीजों का ध्यान रखना चाहिए, इलेक्ट्रिसिटी हम फालतू नहीं जलानी चाहिए बिना यूज के। जिन कमरे में हम जाते नहीं है या जिन कमरे में हमारा यूज नहीं है तो वहां पर आप इलेक्ट्रिसिटी के जो बटन है उसको स्विच ऑफ कर दे। ऐसे भी करके आप क्या कर सकते हैं, कॉन्ट्रीब्यूशन दे सकते हैं sustainable development में। पानी जितना हम शावर से बढ़िया मजे से नहाते हैं, ठीक है, जो एक बाल्टी पानी में हम क्या कर सकते हैं, नहा सकते हैं, तो यहाँ पर पानी भी बचाइए, क्योंकि अगर पानी एक बार खत्म हो गया तो किसी के पास भी कितना भी पैसा हो, कितना भी अमीर इंसान हो, अगर पानी अर्थ पे मिलेगा ही नहीं तो फिर आप कहाँ से खरीदोगे। और कंडीशन आपको पता है कि बिना पानी के हम लोग जी ही नहीं सकते, एक दिन, एक डेढ़ दिन में ही हमारी क्या हो जाएगी, डेथ हो जाएगी। तो इसलिए पानी को बहुत ज्यादा सेव करो, ठीक है, जितना ज्यादा पानी हो पीना है आपको उतना ही यूज करो, वेस्ट मत करो पानी को, ठीक है, क्योंकि पॉपुलेशन भी बढ़ती जा रही है। अब तो हमने चाइना को भी क्या कर दिया है, बीट कर दिया है पॉपुलेशन में। तो आप जरा इस पे सोचो कि हम लोग किस डायरेक्शन में जा रहे हो। सपोज करो कि अगर पानी नहीं होगा, गर्मी देखो ग्लोबल वार्मिंग कितनी ज्यादा बढ़ गई है, बारिश इतनी नहीं होती है क्योंकि इतना ज्यादा हम व्हीकल का यूज करते हैं। एक घर में तीन तीन चार चार व्हीकल का यूज करते हैं, जहां पहले आज से सिर्फ एक घर में एक साइकिल होना भी बहुत बड़ी बात थी। तो ठीक है, हमको development करना बहुत अच्छी बात है, सभी प्रोग्रेस करना चाहते हैं और सभी प्रोग्रेस करें, लेकिन कैसे development करना है हमको कि भाई जो आने वाली जनरेशन है उनके लिए भी सेव करें और हम लोग भी सेफ रखें, ठीक है। तो आज का ये लेक्चर होता है समाप्त और चैप्टर हो चुका है कंप्लीट। तो सारे टॉपिक्स आप पढ़ लीजिए, कोई भी डाउट आता है बॉडी मास इंडेक्स जो आपको निकालने के लिए होता है वो निकाल लीजिए, और अगर कोई भी डाउट आता है तो आप कमेंट सेक्शन में उसको पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, यानी कि नए चैप्टर के साथ मिलेंगे। आई होप ये चैप्टर आपने एंजॉय किया होगा। तो वीडियो को अभी तक आपने शेयर नहीं किया है तो शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिए और ऐसे ही ईडी को प्यार देते रहिए। तो तब तक के लिए bye bye, thank you so much.